so the question is carbon silicon and germanium have four electron valence electron each these are characterized by valence and conduction band separated by energy gap band gap respectively equal to energy gap c energy gap silicon and energy gap germanium which of the following is true तो मैं तो समें पूछा गया है कि यसा मैं पता होगा कि समी कंडुक्टर होते हो और हमारे बैंड़ होते है ना एक होता है हमारा डों हमरा φेलले cwn wagon होता है कंड़क्शन लेड आ ज शाने हमारा Boston बेंड है और जिसमें हमारे बालंड़ यह कहलाता है répondre्प यह हमारो वैलेंस वैंड यह दिया व्याने होता है ना इसको हम कहते है एनर्जी गैप तो हमसे इसकी वैल्यू पूछी है कि मतलब जो इसका ओडर होगा वैल्यू का कार्बन सिलिकन और जर्मेनियम के लिए क्या होगा तो यह से कि ना देखो इसके हमारे केमिस्ट्री कॉंसेप्ट है वह लगेगा तो कि हम पता हुआ कि सब एक ग्रूप साथ हैं ना कार्बन सिलिकन जर्मेनियम और फिर एसन और फिर पीवी है यह पूरी सीरीज ऐसे होती है तो इसमें यह देखेंगे कि हम क्या देखते केमिस्ट्री करता है ना जो जो इसका न्यूक्लेस है उसके जो आउटर मोच शेल है उसके इलेक्ट्रोन पर जो फोर्स होता है एल अट्रेक्टिब फोर्स जो होता है वो घटता जाते हैं ड्डाउं इसके होगा इसके चो प्रभबाब्रटी है बढ़ती जाएगी ना इसे सबसे क्या होगा फागने की इतना ज्यादा होगा हैना तो इलेक्ट्रोन निकल नहीं पाएगा और इनर्जी गदा रहे हैं तो इलेक्ट्रोन अजानीसे निकल जा रहे तो मतलब energy gap नीचे जातना कम हो रहे तो सबस्यादा energy gap carbon का होगा but the silicon और इसके साबसे हमारा देखो इसमें क्या बताया कि carbon का लेकिन सबसे last में हैं तो यह हमारा गलत हो जाएगा और इसमें तो यह भी गलट हो जाएगा और यहां हो जो ऑए जिसमें हमारा जर्ष जादा है पिस्स सिलिकन हो से कम और फिस्से कम जर्मेनियम का एनरजीगा है तो हमारे जिस प्रिष आप्षेचल हो ऑफ जाएगा